सुबह से शाम तक नौ घंटे ऑफिस में काम करके, ट्रेवल करके घर आने के बाद सिर्फ आईडी कार्ड उतार के घर के कामों में लगना, अपनी सारी रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाना, हर व्यक्ति को उसका असाइंड टाइम देना, उसके बाद खुद के लिए टाइम निकाल पाना बहुत ही मुश्किल है। मेरे लिए भी ये आसान नहीं था, लेकिन मैंने कभी हार नहीं मानी। हर दिन कुछ नया सीखा, time management और planning से ये हो पाया। घर आने का वक्त होता है मेरा सात बजे। घर आने के बाद बस दो मिनट मैं सोफे पे आराम से बैठ जाती हूँ। आईडी कार्ड उतारने के बाद ना मुझे एक फीलिंग आती है कि हाँ अब मैं फ्री हो गई, तो बस उसी चीज़ को फील करने के लिए यहाँ से मैं सीधे जाती हूँ फ्रेश होने, कपड़े चेंज करने और पैरेलली चढ़ा देती हूँ अपने लिए चाय। चाय लेके बेड पे या डाइनिंग टेबल पे दस मिनट तक अपनी फ्रीडम को एंजॉय करती हूँ। इस समय पे अगर मुझे कोई रील देखनी है, वीडियो देखना है या इवन टीवी एंजॉय करना है, ये मेरा फ्री टाइम है। यहीं से मिलती है मुझे बूस्टअप एनर्जी आगे के काम को करने के लिए और नेक्स्ट डे की तैयारी। मैं हमेशा चीज़ों को उनकी जगह पे ज़रूर रख देती हूँ। अपने कल्चर और रिचुअल को कभी नहीं भूलती। इससे मुझे नेक्स्ट डे के लिए आसानी हो जाती है। वैसे तो मैंने अपने बेटे को ट्रेन किया है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में कि वो अपना सामान खुद जगह पे रखे, लेकिन है तो बच्चा ही। यहाँ से मैं जाती हूँ किचन में। आठ से नौ बजे तक का होता है खाना बनाना और डिनर लेने का टाइम। सारा मील प्रिपरेशन मेरा एक दिन एडवांस में हो जाता है, इसलिए खाना बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है। खाना बनते बनते ही मैं यहाँ का सामान उनके डेजिग्नेटेड प्लेस पे बर्तन वगैरह धोने के लिए जो खाली हुए हैं डाल देती हूँ। काउंटर टॉप ज़रूर क्लीन कर देती हूँ ताकि खाना खाने के बाद मेरे पास सिर्फ एक काम रह जाए, बर्तन धोने का। खाना परोसने के पहले मैं दूध ज़रूर गैस पे चढ़ा देती हूँ ताकि जब तक मैं डाइनिंग टेबल पे खाना सजाऊं ये हो जाए। खाना खाने के बाद बस बर्तन मुझे धोना है, चीज़ें जगह पे रख दी और बर्तन धो लिया। बर्तन धोने से एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है कि नेक्स्ट डे आप स्ट्रेस फ्री होते हो, खाना बनाना आसान हो जाता है। इन सब के बीच में मैं अपनी केयर करना कभी नहीं भूलती। हल्दी वाला दूध, जो भी मेरी डाइट है मैं उसको ज़रूर फॉलो करती हूँ। ये हो जाने के बाद मैं नेक्स्ट डे मॉर्निंग की तैयारी कर लेती हूँ, स्कूल यूनिफॉर्म और कपड़े।
एक आसान तरीका है तैयार होने का कि एक बॉक्स में नेक्स्ट डे की मुझे जो भी ज्वेलरी, इयरिंग या वॉच कैरी करना है वो मैं इस छोटी बास्केट में रख लेती हूँ। हैंकी के साथ परफ्यूम, काजल, लिपस्टिक और कॉम। ये बॉक्स मुझे बहुत आसानी कर देता है नेक्स्ट डे के लिए। बेटे का बैग रेडी रहता है, मैं भी अपना hand bag, proper wallet, ID card और गाड़ी की चाबी के साथ ज़रूर रख लेती हूँ ताकि सुबह हबड़ तबड़ में चीज़ें मैं भूलूं नहीं। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी के बाद मैं आती हूँ अपने बेटे के पास उसके हक का टाइम देने। मैं उसकी स्टडीज़ में हमेशा हेल्प करती हूँ। अभी छोटा है इसलिए ट्यूशन वगैरह की तो ज़रूरत नहीं है, बट हाँ मैं उसको हेल्प कर देती हूँ। जो भी उसको डाउट रहता है नोटबुक चेक कर लेती हूँ। अगर स्कूल से कोई नोटिस आया है, कोई फॉर्म फिल करना है या कोई कंपटीशन है तो उसकी तैयारी करवा देती हूँ। यहाँ से आती हूँ किचन में ये देखने के लिए कि कल मैं क्या सब्जी बना सकती हूँ, ब्रेकफास्ट में मुझे क्या बनाना है, ये नोट डाउन कर लेती हूँ। सुबह के लिए सब कुछ रेडी है, काउंटर टॉप, घर पूरा टाइडिंग मैंने कर लिया है ताकि मॉर्निंग जो रहे ना मेरी एकदम फ्रेश फ्रेश उठे, स्ट्रेस में मैं ना जागूं। टेंशन और स्ट्रेस हमेशा काम की इफिशियंसी को कम कर देते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि दस सवा दस बजे तक हम सोने ज़रूर चले जाएं। यही टाइम होता है कि मैं अपने आप को पूरा रिलैक्स कर पाती हूँ। तो गुड नाइट, मिलते हैं अगली सुबह। वर्किंग डेज में मेरी सुबह साढ़े पाँच बजे होती है, वीकेंड्स में मैं सात बजे तक सो लेती हूँ। किचन पूरा अच्छे से साफ था, मुझे ये भी पता था कि आज खाने में क्या बनने वाला है, तो काम बहुत ही फटाफट हो जाते हैं क्योंकि जो सोचने और समझने का टाइम रहता है ना वो वेस्ट नहीं होता। एक चीज़ मैं यहाँ ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि आप काम को पैरेलली करें, मतलब दोनों बर्नर जला लें, एक तरफ नाश्ता और एक तरफ आप खाना बना सकते हैं। हम तीनों का लंच एक साथ ही बन जाता है, पैकिंग अलग-अलग होती है। बेटे की सबसे पहले, हस्बैंड और मेरा ऑफिस थोड़ा लेट होता है तो हम अपना लंच बॉक्स बाद में ही पैक करते हैं, वरना रोटी वगैरह पसीज जाती है। टिफ़िन मैं पैक करती हूँ, बट स्कूल की वाटर बॉटल फिल करना, स्कूल के लिए तैयार होना, ब्रेकफास्ट करना बेटा खुद ही कर लेता है, तो इस टाइम मैं रेडी हो जाती हूँ अपनी मॉर्निंग वॉक के लिए। सेवन टू एट फोर्टी फाइव मेरा मॉर्निंग वॉक का टाइम और क्लीनिंग का टाइम होता है। वॉक से आने के बाद शूज़ वगैरह उतार के डीक्लटरिंग में लग जाती हूँ। सुबह जो भी मेस क्रिएट हुआ है तो चीज़ों को उनकी जगह पे रखना, टाइडिंग अप डाइनिंग टेबल का और किचन का करना।
डीप क्लीनिंग तो नहीं हो पाती है, बट सामने जो भी मुझे डस्ट वगैरह दिख जाती है वो क्लीन करके झाड़ू पोछा कर लेती हूँ। झाड़ू तो पूरे घर में लगाती हूँ, लेकिन पोछा ऑल्टरनेट, किचन में डेली, लेकिन हॉल और बेडरूम में ऑल्टरनेट पोछा लगता है। यहाँ से मैं चली जाती हूँ नहाने और रेडी होने, क्योंकि सारा सामान मैंने रात में ही सामने रख लिया था, कौन सा ड्रेस पहनना है, उसके साथ बैंगल, ज्वेलरी, वॉच, लिपस्टिक सब कुछ। तो तैयार होने में मुझे 10 या 15 मिनट लगते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। मैंने चाय चढ़ा दी है और फिर रेडी होने आई हूँ, तो पैरेलली ना मेरी चाय भी रेडी हो जाएगी जब तक मैं रेडी हो जाऊंगी। हम वर्किंग वुमेन का ना एक थोड़ा प्रॉब्लम होता है, लोग सोचते हैं हम अपने आप को बहुत टाइम दे पाते हैं, बट तैयार होना हमारी मजबूरी होती है, प्रेजेंटेबल होना। एनीवेज, यहाँ से मैं अपनी चाय लेके आ जाती हूँ ब्रेकफास्ट के साथ, और अगले 20 मिनट मैं पूरे दिल से ये टाइम एंजॉय करती हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं अपने आप को समेटती हूँ और एनर्जी देती हूँ पूरे दिन के लिए, क्योंकि इसके बाद मुझे 9 घंटे ऑफिस में किसी और के अंडर में काम करना है। तो बस मैं और मेरी चाय, यही एक एनर्जी सोर्स होता है पूरे दिन के लिए। आप ये बोल सकते हैं कि यही थोड़ा मोटिवेशन, थोड़ा मेडिटेशन, थोड़ा खुद को ज्ञान दे लेती हूँ कि लाइफ को आगे कैसे कैरी करना है। जैसे ही मैं आईडी कार्ड पहनती हूँ, मैं अपने आप को रोबोटिक मोड में डाल देती हूँ। रोबोटिक मोड मतलब ये कि इसके बाद ना मैं इमोशनल ज़्यादा नहीं रह जाती। बॉस ने अगर डांट दिया तो इट्स ओके, उसको मैं घर पे लेके नहीं आती। और यहाँ से चलती हूँ मैं ऑफिस। अगले मैं आपको साढ़े नौ घंटे के बाद ही मिलूंगी। तो टाटा, बाय बाय। अगले नौ घंटे तक ऑफिस ही मेरा ठिकाना होता है। ऑफिस में पहुंचते ही अगेन मैं अपने आप को एक दस मिनट देती हूँ सेटअप होने में कि आज किस किस क्लाइंट से मीटिंग है, किन से कॉल है, टू डू लिस्ट में मेरी क्या इंक्लूडेड है, और हाँ आज मुझे चाय कितनी बार पीनी है। सॉरी, दैट वाज जोक. यहाँ पे मैं अपना काम शुरू करती हूँ टू डू लिस्ट से। जो भी मेरी टू डू लिस्ट है उसको मैं वन बाय वन कंप्लीट करने की कोशिश करती हूँ। कई बार हमारे काम की डिपेंडेंसी दूसरे के ऊपर होती है, तो एक पाँच दस मिनट का गैप तो ज़रूर मिलता होगा, otherwise lunch time, tea time etcetera. तो इन टाइम को मैं फुलेस्ट यूज़ करती हूँ। जैसे कि इस समय पे मैं ग्रॉसरी ऑर्डर कर देती हूँ, ग्रॉसरी की लिस्ट जो है वो मैं घर से लेके जाती हूँ।
इसके अलावा भी अगर कुछ ऑनलाइन पेमेंट वगैरह है वो कंप्लीट कर देती हूँ। क्लाइंट के कॉल को मैं कभी नहीं भूलती क्योंकि उसका मैं नोट डाउन डायरी में भी करती हूँ और फ़ोन में भी रिमाइंडर होता है। क्योंकि अगर मैं ऑफिस में परफॉर्म नहीं करूँगी, ठीक है वो professional है, लेकिन इंक्रीमेंट तो मेरे पर्सनल लाइफ से जुड़ी है। अगर मुझे ग्रोथ चाहिए तो मुझे अपने काम के साथ उतना ही ईमानदार रहना पड़ेगा जितना कि मैं अपने घर पे रहती हूँ। तो इस तरह से ऑफिस मेरा नाइन आवर्स बहुत ही मज़े में और ईमानदारी के साथ गुजरता है। सारी चाबी वगैरह मैंने बैग में ही रखी थी तो मुझे अगेन जगलिंग नहीं करनी पड़ती कि चाबी कहाँ गई। ये सब मैं अच्छे से इसलिए कर पाती हूँ क्योंकि जो वीकेंड की प्लानिंग है ना, वो की रोल यहाँ पे अदा करता है। सैटरडे संडे को ही वेजीज ऑर्डर करके उसको फ्रिज पे ऑर्गेनाइज कर लेना, मील प्लानिंग कर लेना, लहसुन पूरे वीक के लिए छील लेना, चटनी अगर आपको बनानी है गार्लिक लहसुन जो भी पहले से ही कर लेना। ये सब करने से पूरा वीक आपका स्मूथ हो जाएगा, ऑब्स्टेकल्स नहीं आएंगे। बट हाँ, इन सब के बीच में मेमोरी बनाना ना छोड़ें। पंद्रह दिन में नहीं ना सही, महीने में एक बार आउटिंग ज़रूर प्लान करें। ये छोटी छोटी मेमोरी ही हमें आगे बढ़ने का जोश देंगी। ये सारे tips मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से शेयर कर रही हूँ। आपकी भी कोई कहानी ज़रूर होगी। आपके वर्किंग tips मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द, वो भी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। Bye bye.